हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary Khushi makeovers से वेलकम टू my channel. तो आज मैं आपके साथ एक हेयर ट्रीटमेंट लेकर आई हूँ जिसको बोलते हैं हम OLAPLEX. ये ट्रीटमेंट जो है ये काफ़ी आजकल इन है और बहुत दिनों से लोग कराते हैं क्योंकि ये केमिकल वर्क में नहीं आता। OLAPLEX एक इस तरीके का ट्रीटमेंट है जो आपके बालों को सिल्की स्मूथ और सॉफ्ट बनाता है। इसमें काफ़ी सारी रेंज आती है, बट मैं आपको आज दो प्रोडक्ट के साथ में इसको करना बताऊंगी। इसमें है एक ज़ीरो नंबर और एक है ज़ीरो थ्री। जो ये नंबर हैं ये इन दोनों के साथ में ये काम होगा। किस तरीके से होगा वो मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले हमें हेयर वॉश कर लेना है बालों में शैम्पू से, और उसके बाद देखिए हम लोगों ने ड्राई कर लिए बाल। हंड्रेड परसेंट हमारा बाल ड्राई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आप देख सकते हैं हम लोगों ने लिया है ज़ीरो। तो ज़ीरो नंबर का जो प्रोडक्ट है वो एक बोन बिल्डर है, हेयर बोन बिल्डर है वो। उसको हमें यूज़ करना है। लिक्विड फॉर्म में वो आता है, स्प्रे बॉटल में आ, उसका जो टेक्सचर है देखिए आप देख सकते हैं लिक्विड फॉर्म में है और स्प्रे बॉटल में मैंने मैं जो यूज़ कर रही हूँ वो स्प्रे बॉटल में आता है इस तरीके से। तो देखिए आप लोगों को छोटे छोटे सेक्शन लेने हैं, उसको अपने बालों के ऊपर इस तरीके से डालना है और उसको बहुत अच्छे से जो है वो मर्ज करना है बालों के अंदर, और ये अच्छे तरीके से बालों के अंदर पेनिट्रेट हो जाना चाहिए। तो इस तरीके से देखिए छोटे छोटे सेक्शन लीजिए और बहुत अच्छे से इसकी एप्लीकेशन कीजिए। वो एप्लीकेशन करने के बाद बालों को हम लोगों को कोम करके बिल्कुल स्ट्रेट कर देना है, मतलब स्ट्रेट मीन्स हमें कोम कर देना है बहुत अच्छे से। और देखिए इस तरीके से हमारे बाल बहुत गीले टाइप के हो जाएंगे और इसको 10 मिनट हमें अपने बालों में छोड़ देना है, ठीक है। इसके बाद हम लोगों को क्या करना है, इसके बाद जो हम लोगों ने ज़ीरो थ्री लिया है उसको हमें लेना है। देखिए ये जो है परफेक्टर, ये हमें लेना है हेयर परफेक्टर, ये हमें लेना है। और उसके बाद आप देख सकते हैं इसको हमें इसी के ऊपर से एप्लीकेशन करनी है। जो हम लोगों ने अभी हेयर बोन बिल्डर यूज़ किया था उसके ऊपर से हमें इसको यूज़ करना है। इसको भी हमें इसी तरीके से करना है, छोटे छोटे सेक्शन लेने हैं और इसके ऊपर से हम लोगों को फिंगर की हेल्प से इसको लगाते चले जाना है। और इसको लगाने के बाद भी हमें अपने बालों में ये 10 मिनट जो है वो छोड़ देना है। बहुत अच्छे से हमें अपने बालों में ये 10 मिनट छोड़ देना है। और 10 मिनट छोड़ने के बाद आप देखेंगे कि आपका बाल बहुत ही सिल्की स्मूथ और सॉफ्ट हो जाएगा। इसको कराने के क्या क्या फ़ायदे हैं, एक तो ये बिल्कुल भी केमिकल वर्क नहीं है। आपके अगर ये एंड से लेके एजिस तक लगना होता है, मतलब आप इसको अपनी रूट में भी लगा सकते हैं, पूरे बालों पे इसको बहुत अच्छे से लगा सकते हैं, तो बिल्कुल भी ईचिंग वगैरह कुछ नहीं करता है और बहुत अच्छे से आपके बालों को सिल्की स्मूथ करता है। उसके बाद आप देख सकते हैं कोई भी एक अच्छा सा सल्फेट फ्री शैम्पू आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे कैरेटिन शैम्पू लिया है जो बहुत अच्छा शैम्पू है। इसकी जगह पर आप लोग OLAPLEX का ही शैम्पू कंडीशनर ले सकते हैं। वो मैंने नहीं लिया क्योंकि ये किट काफ़ी महंगी पड़ती है। अगर आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि शैम्पू कंडीशनर हमें इसी का लेना है तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को देखिए शैम्पू करना है बहुत अच्छे से हल्के वार्म वाटर से, ठीक है। बहुत अच्छे से हम लोग शैम्पू करेंगे और शैम्पू करने के बाद हम लोग जो है इसके ऊपर से लगाएंगे हेयर मास्क। हेयर मास्क भी मैंने कैरेटिन का लिया है और इसको भी हम लोगों को इसके ऊपर से लगाना है। इस इसका OLAPLEX का आप लोगों को कंडीशनर भी मिल जाएगा, शैम्पू भी मिल जाएगा, सीरम भी मिल जाएगा। इसकी एक पूरी रेंज आती है, आप इसमें से कुछ भी ले सकते हैं। मैंने ओनली फॉर दो प्रोडक्ट के साथ में ही इस ट्रीटमेंट को किया है और मुझे ये काफ़ी पसंद आया और ये मैं अपने बालों में ही करा रही हूँ और मुझे ये ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा पसंद आया और इसको मैं रिपीट कराती रहती हूँ। एक तरीके का ये हेयर स्पा समझिए आप, एक तरीके से जिस तरीके से हम लोग हेयर स्पा करते हैं उस तरीके से आप अपने बालों में इसको करिए और आपके बाल जो हैं वो हेयर फॉल कंट्रोल हो जाएगा आपका, डैंड्रफ से आपके बालों को बहुत रिलीफ मिलेगा और आपके बाल बहुत ही सिल्की स्मूथ हो जाएंगे और आपके बालों का पीएच लेवल मेंटेन हो जाएगा।
तो मैंने अपने बालों में OLAPLEX करा लिया और बहुत ही स्मूथ मेरे बाल हो गए हैं। तो देखिए इसका जो ट्रीटमेंट है ना वो इस तरीके का ट्रीटमेंट बिल्कुल नहीं है कि आपका बाल स्ट्रेट होगा, स्ट्रेट OLAPLEX से नहीं होते हैं। जैसे क्या है ना, ये स्मूथनिंग वाला प्रोसेस नहीं है, ये एक तरीके का हेयर स्पा वाला प्रोसेस है कि ये आपके बालों को, अगर आपका हेयर फॉल हो रहा होगा ना तो ये आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करता है, आपके बालों का जितना भी डैमेज है वो आ, उसको ठीक करता है। एक तरीके का हेयर स्पा वाला ट्रीटमेंट है। इसको आप एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में रिपीट करा सकते हैं अपने बालों में और ये आपके बालों का हेयर फॉल कंट्रोल करता है, आपके बालों का डेंड्रफ को कंट्रोल करता है, आपके बालों का फिजीनेस खत्म करता है। देखिए फिंगर ना ऐसे ही निकल जाएंगी, बिल्कुल देखिए ऐसे ही, बहुत ही सिल्की स्मूथ और बहुत ही सॉफ्ट बाल हो गया है मेरा। तरीके के ट्रीटमेंट भी हमारे पार्लर पर होते हैं और हम लोग करते हैं इन ट्रीटमेंट को और इनके प्राइस जो है वो अकॉर्डिंग टू लेंथ है, मतलब कि आपके बालों की जितनी लेंथ होगी उसके हिसाब से हम लोग जो है वो प्राइस लेते हैं। और इसको करने में लगता है एक से डेढ़ घंटा, बहुत अच्छा मतलब रिजल्ट आता है। मेरे बाल जो है, जितने मेरे बाल हैं उसमें एक घंटा लग जाता है, अदरवाइज अगर आपके बालों की लेंथ थोड़ी ज्यादा है तो थोड़ा ज्यादा टाइम भी लग सकता है। तो ये सारी चीजें हैं कि OLAPLEX क्या होता है। काफी लोग मेरे से ना बहुत ज्यादा पूछ रहे थे इस चीज के लिए कि मैम आप OLAPLEX की वीडियो भी डालिए। तो एक बार फिर से बता देती हूँ कि मेरा जो पार्लर है वो दो पार्लर है मेरे Moradabad के अंदर ही दो पार्लर हैं, एक है Ashiyana Phase 1 में और एक मेरा पार्लर है रामगंगा विहार में, ठीक है, स्टेडियम रोड पर। तो आप दोनों में से किसी भी पार्लर पर आकर कोई भी ट्रीटमेंट ले सकते हैं जो आपको पास पड़े। गंगा विहार के आसपास के हैं तो आप वहां पे जाके ट्रीटमेंट ले सकते हैं, वहां पे भी Khushi मेकओवर करके मेरा पार्लर है। और आप अगर आशियाना के हैं तो आप इधर की साइड में आके इस वाले पार्लर से जो है वो कोई भी ट्रीटमेंट ले सकते हैं, चाहे वो स्किन केयर हो, चाहे वो हेयर केयर हो और मेकअप हो, हेयर स्टाइल हो, सभी कुछ हम लोग करते हैं। और बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। I hope कि आप लोगों को पसंद आएगी। तो दोनों पार्लर में से आपको जिसके पे मन करे उस पर आइए और मैंने एड्रेस भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है पार्लर का, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बताइएगा जरूर वीडियो कैसी लगी। Bye bye.